आईवे ये है रोशनी का करवाँ आईवे ये है रोशनी का करवाँ और न्याय पाने का सलीमा जी अरे शेरू अरे आज तुम इतनी जल्दी आ गए हाँ अच्छा सलीमा जी मुझे आपस एक जरूरी सवाल पूछना था हाँ भई पूछो ये बताईए चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत होती है अ चार्टर्ड अरे एक मिनिट एक मिनिट मेरे पास तीन ऑप्शन्स भी है और सलीमा जी आपने ऑप्शन बी यानि दिमाग को ही क्यों चुना भई अप किताबें पढ़ने के लिए दिमाग कहोना तो जरूरी है न शेरू तो फिर आप आखों को भी चुन सकती थी शेरू मियां लगता है तुमने अभी ऐसे लोगों के बारे में नहीं सुना है जिन्होंने दृष्ट हीन होते हुए भी C.A. की डिगरी हासिल की है हम में से कई लोग हैं जो ये सोचते हैं कि Numbers, Calculations और Diagrams देख कर करने वाली चीज़े है पर किसी भी काम को करने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है दृड इच्छा का होना और इसी के एक मिसाल है बंगलूरू की रहने वाली रजनी गोपाल कृष्णा जिन से बात की है हमारे दोस्त हमारे सहियोगी जोज इब्राहम ने आईए सुनते हैं उस बातचीत के कुछ अंश और अब शेरू इंटर्व्यू सुनने के लिए तुम्हें यहां से बाहर जाना होगा और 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 इसके लिए तुम्हारे पास दो आप्शन है सुनना चाहोगे तुम खिड़की से बाहर जाना पसंद करोगे या के दर्वाजे से लेकिन मैं ठीक है मैं जा रहा हूं नमश्कार रजनी आपका हमारे कारेक्रम में स्वागत है नमश्कार जोज सर आप बारत में पहला महिला चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो द्रिष्टी इन है और चार्टर्ड अकाउंटेंट सी एक ऐसा क्षेत्र है जो अकसर माना जाता है कि द्रिष्टी इन लोगों के लिए नहीं है तो आपने ये कारिक्षेत्र कैसे चुना मेरी जो पिंसिलीन अलर्जी के वज़े से मैं अपने दुष्टी को पाइटी ग्राजियूली जब मैं बीकॉंग कर रहे थी तब मेरी राइट आई का विजन पूरा चला गया उसके बाद मुझे तो सिफ लेफट आई का लिटल विजन था में बीकॉंग कर रहे थी बीकॉंग होने के बाद मुझे जब मैं इंट्र developments में गई तो मेरे दूश्टी हिनुता का वज़ से मैं इंट्र São Авगा इंट्रील में क्लियर नहीं कर पाई तक मैं पढ़ाई नहीं कर पाती थी, maximum 15-20 minutes I could read a test stretch. तो मैं सोचाई थी कि चलो, 15-20 minutes पढ़ाई करूँ, 10 minutes जो मी पढ़ाई की हूँ, उसका रिविशन कर लो, ताकि टाइम भी बेस नहीं होगा, और मेरे आइस को रेस्पी मिलेगा, ताकि दुबारा मैं साट कर सकती हूँ, इस तरह मैं अपना इंट्रमेडियाट सी एग्जाम का पढ़ाई की, ये इंट्रमेडियाट एग्जाम पहली दफा ही पास हुआ या तूसरा एटम लेना पड़ाई पहली अटम्प में ही पास ही, वर सिर्फ आपने अटेकलơi केए उस वक्या पहली तो इस वक्याट केश रेति था जाएग्छे के अटमेडियाएं, And my auditors are also quite cooperative. That's why I didn't have so much trouble. अपने उस वक्त technology का इस नहीं है जासे कि जोज है? To be very frank, मुझे तब तक पता नहीं था कि अगर हम हमारे दुष्ठी थोड़ी है तब भी हम blind माना जा सकता है तो मुझे ये जो असिस्टिव टेक्नोलजी या फिर एज जो विजुली चैलेंज के लिए जो फेसिलिटी है वो सब मुझे कुछ भी पता नहीं था इंट्रमेडिया होने के बाद मेरी दुष्ठी काफी कमजोर हो गई मुझे पढ़ाई बिलकुल नहीं हो पाया तब मुझे लगा कि अभी मैं नॉर्मल परसंजे से पढ़ाई नहीं कर पाती हूं इस पीच मेरे पपा का तबियत भी काफी बिगट गया था तो उस वज़े से मुझे लगा कि अगर मैं बाहर जाती हूं अभी तो मैं दुष्ठी हीं के जैसे जाना है इसलिए मैं ब्रीक लेली इसलिए मैं श्क्स यस्परेक लेली मुझे लगा कि अब भी मैं अपना फाइनल दे सकती हूं मगर हाँ कैसे वो सारा मेटिरियल मुझे सॉफ्ट कॉपी में कनवाट काना है तब मैं इंडिया इंडिया को अपरोच की इंस्टुट वालों ने मुझे सॉफ्ट कॉपी मेटिरियल बेज दी उसके सहरे मैं पढ़ाई की तो अपने एक्जाम कैसे लिका? मैं तो स्क्राइब फेसिलिटी ले ली स्क्राइब था वो अंडर ग्राज्यूएट और एक्स्टर टाइम आपको मिला? हाफ एना मिला एक्स्टर टाइम और यह दूसरे टाइम में अपने क्लियर किया यह फाइनल एक्जाम और आपका यह जॉब का जो सर्च इस वक्त शुरू हुआ मुझे काफी इंट्रिव्यूस फेस करना पड़ा और जब मैं इंट्रिव्यूस जाती थी मुझे एम्प्लोयस को समझाना पड़ता था कि हम सिर्फ ब्रेल यूज नहीं करते हैं काफी सारा असस्टिव टेक्नोलजी है हम कंप्यूटर भी उस कर सकते हैं सबीर बोल रहते हैं कि वाव क्या बात है शी अस दान इट बड़ इंट्रिव बताईये कि आपको प्रेसेंट कंपनी यहां पर एंप्लोयमेंट मिलने का मुझे कारन अगर आपको पताना है तो क्या होगा जब मैं इंटर्विव में गाई थी तो मैं एक ही बात बोली कि I want to prove in my career टेकिंग में इंट अर्गनेजिशिशन शुट बी अवैल्यू अडिशन टू दा कंपनी ऐसे कुछ नहीं कि उससे क्या होता है मेरी जो अंदर की तैलेंट है केपबलिटीस है वो एक्सप्रेस काने का मुझे मुझे मौका नहीं मिलता है फिल्कुल अफकोस I also demonstrated the screen rating software कैसे हम software यूज करके कैसे browse करते हैं नहीं करते हैं